हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले बहुत सारे रिपोर्ट्स के बारे में। यस, जैसे कि आपको पता ही है, मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि एक इन्वेस्टर के लिए अलग-अलग रिपोर्ट्स पढ़ना एंड मार्केट की दिशा क्या हो सकती है लॉन्ग टर्म में, इसको एक अंदाज़ा लगाना, ये चीज़ें उनको यहाँ पे आनी चाहिए। एंड ऐसी ही बहुत सारे रिपोर्ट्स मैं अभी आप लोगों के सामने रखने वाला हूँ जो कि हमें एक इंडिकेशन देता है, बोलते हैं ना कि बाजार एक इशारा देता है, वो चीज़ मैं अभी आप लोगों के सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। सो डेफिनेटली दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है कि इंडियन मार्केट बहुत अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे रहा है, ठीक है। एंड सबसे खास बात क्या है दोस्तों कि इंडियन मार्केट की ओर जो देखा जा रहा है, ठीक है, वो फिलहाल के परफॉर्मेंस के हिसाब से नहीं दोस्तों, भविष्य के परफॉर्मेंस के हिसाब से देखा जा रहा है कि आने वाला जो नेक्स्ट डिकेड रहने वाला है, टू डिकेड्स थ्री डिकेड्स की बात करें, मतलब दस साल की बात करें, बीस साल की बात करें, तीस साल की बात करें, ये मतलब इंडियन मार्केट के लिए सबसे गोल्डन पीरियड रहने वाले हैं। मैं Stock Market के हिसाब से बात कर रहा हूँ। एंड इस चीज़ में हर कोई पार्टिसिपेट करना चाह रहा है। हर कोई मतलब सिर्फ इंडिया वाले में बात नहीं कर रहा हूँ, यस विदेश वाले भी इस चीज़ में पार्टिसिपेट यहाँ पे करना चाह रहे हैं। और इसी से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स मैं अभी आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। हमेशा की तरह मेरा क्लियर डिस्क्लेमर रहेगा दोस्तों, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि ये जो पॉजिटिव रिपोर्ट्स होते हैं ये कल क्या होगा उसके हिसाब से नहीं होते हैं। ये बेसिक चीज़ें है, बहुत सारे लोगों को बेसिक चीज़ें ही समझ में नहीं आती। बेसिक चीज़ मतलब क्या कि जो पॉजिटिव रिपोर्ट की बात की जाती है वो हमेशा लॉन्ग टर्म को इंडिकेट करती है कि लॉन्ग टर्म में कितना अच्छा परफॉर्मेंस होने वाला है, बट शॉर्ट टर्म में वो आपको कुछ ना कुछ छोटी सी नेगेटिव रिपोर्ट्स आती रहती है, राइट। अभी नेगेटिविटी मतलब क्या, देखिए अगर मैं पाँच साल का डेटा आपके सामने रख दूँ, क्या नज़र आ रहा है, लेफ्ट टू राइट ऊपर जा रहे हैं कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे रिपोर्ट्स आते थे, बट वो ऐसा रॉकेट की तरह नहीं जाएगा, बहुत सारे ऐसे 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 अप्स एंड डाउन्स करते करते जाएगा, तो उसके बीच में छोटे छोटे नेगेटिव रिपोर्ट्स आते रहते हैं, वो शॉर्ट टर्म वाले होते हैं। सो ये पहले क्लियर कर लो बेसिक अपने जो लॉन्ग टर्म के रिपोर्ट्स होते हैं ना दोस्तों, बेसिकली इंडिया की अगर हम लोग बात करें वो पॉजिटिव होते हैं, बट जो शॉर्ट टर्म वाले रिपोर्ट्स होते हैं ना वो नेगेटिव होते हैं। आप जो भी मेरे चैनल के ऊपर देखोगे कि कोई नेगेटिव रिपोर्टिंग हो रही है तो देख लेना वो शॉर्ट टर्म की बात होती है। पॉजिटिव रिपोर्टिंग होती है जैसे कि ये वाला वीडियो, वो लॉन्ग टर्म की बात होती है। ये बेसिक चीज़ है, जिसका ये बेसिक ही क्लियर नहीं है उसको वो समझ में नहीं आता है। सर आप लॉन्ग टर्म की बात करते हो, बीच में पॉजिटिव बात करते हो, बीच में नेगेटिव बात करते हो, तो वो शॉर्ट टर्म है दोस्तों एंड वो लॉन्ग टर्म है। और एज अ इन्वेस्टर हम लोग हमेशा लॉन्ग टर्म में वेल्थ क्रिएट यहाँ पे करते हैं, ठीक है। सो अभी आप देख सकते हो कुछ ऐसे रिपोर्ट्स दिखाना चाहूँगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, लुब्रिजल इस कंपनी की अगर हम लोग बात करिए, कौन सी कंपनी है, केमिकल इंडस्ट्री से जुड़ी हुई कंपनी, लगभग लगभग सौ साल इसके पूरे यहाँ पे हो जाएंगे। एंड ये यूएस बेस्ड कंपनी है, स्पेशलिटी केमिकल में है, ठीक है। इसका ओनर भी आप देख सकते हो कौन है, अ, कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। सो ये जो कंपनी है ऑलरेडी इंडिया में है। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें एंड इससे रिलेटेड आप देख सकते हो ये जो कंपनी है वो इंडिया में इन्वेस्ट करने वाली है समवेयर अराउंड 150 मिलियन डॉलर दोस्तों। इतना हेवी इन्वेस्टमेंट ऑब्वियसली गुजरात में हम लोग को ये सारी चीज़ें होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगी, इनके प्लांट्स देखने को मिल जाएंगे एंड इनका पार्टनरशिप रहने वाला है ग्रासिम इंडस्ट्री के साथ। हालांकि हम लोग ग्रासिम के और कोई, अ, इशारा नहीं कर रहे कि आप ग्रासिम को देखो करके, ठीक है, बट बताने का पहला मकसद क्या है दोस्तों कि ये बड़ी कंपनियाँ इंडिया में हम लोग को अभी इन्वेस्ट करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। और एक एग्जाम्पल नहीं है दोस्तों, मैं आपको ऐसे 100 से भी ज़्यादा एग्जाम्पल दिखा सकता हूँ, बिलीव मी। एंड आप चेक करोगे, अगर आप उतने अपडेट रहते हो, अपडेटेड रहते हो तो आपको भी पता है। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों दुनिया की सबसे बड़ी नंबर 1 कंपनी भी आप इसको बोल सकते हो, जिसका कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, लोगो देख के पता चलता है। यस, आईफोन एप्पल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कि एप्पल का जो आईफोन का एक्सपोर्ट है फ्रॉम इंडिया वो हम लोग को लगभग लगभग 10,000 करोड़ तक रीच होते हुए देखने को मिल चुका है मई मंथ का। ऑब्वियसली ये सारे रिपोर्ट के जरिए खबरें आती हुई देखने को मिल रही है। एंड आप सभी लोगों को पता है हाल ही में ही एप्पल बहुत ज़्यादा हम लोग को इंडिया में इन्वेस्ट करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड बहुत सारे रिपोर्ट्स ये भी बताता है दोस्तों कि जो एप्पल का जिस प्रकार का परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है, मतलब इंडिया में जो उनका इन्वॉल्वमेंट इंक्रीज होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ये बहुत सारे अमेरिकन कंपनीज को कन्वीनियंट कन, मतलब कन्विंस कर रहे हैं, इंक्लूडिंग टेस्ला, कि भाई आप भी अपना सप्लाई चेन क्या कर लो, इंडिया में मूव कर लो करके, ठीक है। क्योंकि हर कोई अभी क्या करना चाहता है, पहले सप्लाई चेन से रिलेटेड क्या होता था कि सिर्फ चाइना में इन्वेस्ट करते थे, क्योंकि चाइना में लेबर कॉस्ट बहुत चीप पड़ता है ना, इसलिए हर कोई इसमें आप देख सकते थे made in China, made in China देखने को मिलता था। बट कोविड के बाद हर किसी को सबक मिल गया कि सिर्फ चाइना के ऊपर डिपेंड रहे तो पूरे सप्लाई चेन की धज्जियाँ उड़ सकती है। तो इसलिए ऑल्टरनेट ऑप्शंस होने चाहिए, डाइवर्सिफाई सप्लाई चेन यहाँ पे कर देनी चाहिए। एंड एप्पल ने इसकी शुरुआत की एंड एप्पल को जिस तरीके से सक्सेस मिल रहा है इंडिया के ओर से, तो आप देख सकते हैं टेस्ला जैसे कंपनीज भी अभी क्या कर सकते हैं, अपना जो सप्लाई चेन है वो बाकी देश में मूव कर सकते हैं। एंड खास करके उनकी जो बातचीत चल रही है दोस्तों वो इंडिया में ही हम लोग को होती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। उन्होंने कहा था कि वो फैक्ट्री भी बिल्ड करने की कोशिश यहाँ पे जरूर करेंगे। नो डाउट सरकार से रिलेटेड कुछ उनके डिस्प्यूट्स देखने को मिल रहे हैं, बट ये चीज़ क्या बताती है दोस्तों, यस, कोई भी अभी इंडिया को इग्नोर नहीं कर सकता। ये सबसे बड़ा इंडिकेशन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन अगर हम लोग बात करें कुछ स्टेट वाइड इन्वेस्टमेंट देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि अगर हम लोग महाराष्ट्र गवर्नमेंट की बात करें, ठीक है, तो उन्होंने मतलब यूके कंपनीज को यहाँ पे ऑफर दे दिया है कि आओ हमारे इधर यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग करो करके, फैसिलिटीज़ लगाओ करके, हम आपको अलग-अलग इंसेंटिव प्रोवाइड करेंगे। एंड ऐसे बहुत सारे अलग-अलग देश अलग-अलग स्टेट्स में हम लोग को इंटरेस्ट दिखाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो ये बहुत बड़ा इंडिकेशन देता है दोस्तों कि आने वाले समय में कितना बड़ा बदलाव यहाँ पे होने वाला है। देन अगर मैं ये बात करूँ एक और यूएस वाली कंपनी एक्सट्रिया की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो वो और प्लान यहाँ पे क्या कर रही है कि इंडिया का जो उनका ऑपरेशन है, यस, उसको और ज़्यादा एक्सपांड करे करके, एंड इसके चलते वो 1000 टेकीज हम लोग को हायर करते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो ये अलग-अलग रिपोर्ट्स है, बट मैं क्या करता हूँ, यस, इन सभी रिपोर्ट्स को कंपाइल करके आपके सामने रखता हूँ कि हो क्या रहा है आप समझिए इन चीज़ों को, ठीक है। अगर आप देखोगे हर कोई इन्वेस्टर, बड़े-बड़े इन्वेस्टर क्या बात कर रहे हैं कि कुछ भी कर लो, बट यहाँ पे इंडिया में इन्वेस्टमेंट करने की अपॉर्चुनिटी मिस मत कर लो, वो बार-बार यहाँ पे बताने की कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों के कमेंट्स भी आते हैं, सर यूएस में क्या इन्वेस्ट करें कि नहीं। आप चाहो तो कर सकते हैं, यूएस बहुत बड़ा मार्केट है करके, बट मैं आपको बताना चाहूँगा सबसे बड़ा रिटर्न्स अगर आने वाले 10 15 20 साल में कोई देने वाला है तो इंडियन मार्केट ही देने वाला है। रिटर्न्स ज़्यादा देता है इसका अर्थ ये नहीं होता है कि इंडियन मार्केट अमेरिका से बड़ा बन गया करके। अमेरिकन का मार्केट बहुत बड़ा है, मतलब वहाँ के एक एक कंपनीज का मार्केट कैप अगर देखेंगे तो पूरे बाजार के बराबर का है, ठीक है। बट रिटर्न्स के टर्म्स में अगर हम लोग बात करें तो यस, इंडियन मार्केट बहुत कमाल का है, क्योंकि जो जर्नी मैंने आप लोगों को बताई है डेवलपिंग से लेकर जो डेवलप तक की जर्नी होगी, टाइम लगेगा इसके लिए, बहुत टाइम लगेगा। बट जब ये जो प्रोसेस रहने वाला है दोस्तों, इसमें मार्केट इतना बूम होने वाला है आने वाले समय में, जो कि पूरा दुनिया को यहाँ पे अच्छी तरीके से बात पता है। तो ये पॉइंट आप लोगों ने मिस नहीं करना चाहिए, मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ। एंड इंडियन लोगों की आमदनी भी देखिए दोस्तों, अभी जो इंडिया का नेट डायरेक्ट टैक्स का जो डेटा था वो भी रिलीज होते हुए देखने को मिल रहा है। 11% की जंप देखने को मिल रही है, समवेयर अराउंड 3.8 ट्रिलियन तक हम लोग को ये डेटा जाते हुए देखने को मिल रहा है। एंड जैसे कि आपको पता है जून 15 अभी कंप्लीट यहाँ पे हुआ, एडवांस टैक्स का जो डेडलाइन था वो कंप्लीट होते हुए देखने को मिला। तो एडवांस टैक्स का कलेक्शन कितना हुआ, ये जो फर्स्ट क्वार्टर हम लोग को देखने को मिल जाता है समवेयर अराउंड one lakh sixteen thousand seven seventy six crore, जिसमें अगर हम लोग ग्रोथ की बात करें तो लगभग 14% की ग्रोथ हम लोग को प्रीवियस लास्ट मतलब जो फिस्कल ईयर था उसके हिसाब से देखने को मिल रही है। सो, इससे क्या होता है दोस्तों कि सरकार के पास बहुत पैसा जा रहा है, एंड अगर बहुत पैसा जाएगा तो सरकार क्या करेगी, यस, जिस चीज़ में वो आत्मनिर्भर बनने की कोशिश कर रही थी वहाँ पे वो पैसा क्या करते जाएंगे, इन्वेस्ट करते जाएंगे। तो इस बात को समझना है, इसलिए मैंने इसके पहले के पहले का वीडियो क्या बनाया था कि डिफेंस सेक्टर, रेलवे सेक्टर, इसके और अच्छा फोकस रखना, क्योंकि पैसा हाथ में आ जाता है तो सरकार ऑब्वियसली क्या करेंगे, एक्सपांड करने की कोशिश करेंगे ही करेंगे। सो, ये चीज़ें हमें दर्शाती है दोस्तों कि आने वाला जो समय रहने वाला है इंडियन मार्केट के लिए कितना अच्छा रहने वाला है, लोगों की आमदनियाँ बढ़ती ही जा रही है। एंड उसी के साथ साथ आप देख सकते हैं एसआईपी का डेटा भी लगभग लगभग 15,000 करोड़ के एसआईपी आने वाले समय में एक महीने में टच होती हुई हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। इतना पैसा अगर डीआईएस के हाथ में जाएगा तो एफआईएस कितना भी बेचे डायरेक्शन चेंज नहीं कर सकते। हाँ, अगर उनको डायरेक्शन चेंज करना ही है तो कुछ तो बाजार में पैनिक वाला माहौल फैलाना पड़ेगा, जिसके चलते बाकी लोग भागना शुरू कर दे एंड बियर्स के साथ मिल जाए तो जाके वो गिरावट होगी। वरना अगर देखा गया तो डीआईएस के हाथ इतने मजबूत हो गए हैं कि एफआईएस कितना भी बेचे उनकी चल ही नहीं रही है। सो ये इंडिकेशंस हम लोग को मिलते हुए देखने को मिल रहे हैं। हालांकि सरकार ने एक चीज़ ज़रूर करनी चाहिए कि इतना ज़बरदस्त टैक्स कलेक्शन हो रहा है, राइट, एंड टैक्स आपको पता है कि इंडिया में बहुत ज़्यादा लगता है दोस्तों, एंड फैसिलिटीज़ भी वैसे नहीं मिलती है जो कि बाकी देश में देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो इसके चलते बहुत सारे लोग इंडिया छोड़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो इससे रिलेटेड सरकार ने कुछ ना कुछ सीरियस विचार करना चाहिए कि इंडिया का पैसा अगर इंडिया में ही रहा तो कितना ज़बरदस्त फ़ायदा यहाँ पे हो सकता है, एम्प्लॉयमेंट से लेकर हर चीज़ से रिलेटेड। सो ज़रूर इसके बारे में गंभीर अगर वो विचार करेंगे तो इसका फ़ायदा हमें ही दुगना हो यहाँ पे हो सकता है। सो ठीक है, इन सभी चीज़ों को अगर आप कलेक्टिवली देखोगे तो एक बात पता चलती है दोस्तों, आने वाला जो समय रहने वाला है इंडियन मार्केट के लिए वो बहुत ही कमाल का यहाँ पे रहने वाला है। मैं बार बार कह रहा हूँ, कल क्या होगा, परसों क्या होगा, एक हफ्ते में बाजार कहाँ पे जाएगा, उसके ऊपर फोकस मत रखो।
लॉन्ग टर्म के लिए फोकस यहाँ पे रखो। जैसे कि आप देखोगे पाँच साल का डेटा, ठीक है, बीच में बाजार इधर चेक करोगे कितने तक आया था, सात हज़ार छः सौ तक आया था। अगर मैं रफली भी अगर आपके सामने रख दूँ तो क्या नज़र आ रहा है, आठ हज़ार। तो तभी की अगर हम लोग बात करें आठ हज़ार से आज हम कहाँ पे हैं, अठारह हज़ार, ठीक है। किसी ने सोचा भी नहीं था, क्योंकि बाजार जब तेज़ होता है ना दोस्तों, आपको टाइम ही नहीं मिलेगा, आपको समझ भी नहीं आएगा कि रैली फेक है या सच है करके, इतना तेज़ी से भागना स्टार्ट करता है। मतलब इंडेक्स लेवल पे हम लोग को मार्केट में बॉटम लेवल से हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा रिटर्न्स बनते हुए देखने को मिले। ऐसी चीज़ें भविष्य में भी होने वाली है। और एक बार बाज़ार बहुत भागा ना, उसके बाद वो क्या हो जाता है, फिर स्टॉप हो जाता है कंसोलिडेशन फेज में, एंड फिर हमारे रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पे जाग उठते हैं कि चलो निवेश करते करके, एंड तब वो पूरी रैली मिस करते हैं। इसलिए कह रहा हूँ कि अगर आपने इन्वेस्ट किया है, बहुत सारे लोग ये सवाल पूछते रहते कमेंट सेक्शन में, सर अभी इन्वेस्ट करें बाद में, अगर आपने इन्वेस्ट किया चुपचाप उसको होल्ड करके छोड़ दो, बाजार को जिधर जाना है वो जाता रहेगा, वो हमारे कंट्रोल में नहीं है। कुछ ना कुछ गड़बड़ें चलती रहती है, बाजार गिरेगा कि नहीं, वो कितना भी गिरे कोई ख़त्म नहीं होता है, जीरो नहीं हो जाएगा, ये पहले दिमाग में डाल के रखो बात, राइट। एंड जैसे आपको मैंने बता के रखा हुआ था, ये जितने भी बड़े बिजनेसमैन हैं, अदानी, अंबानी, टाटा, ये सबकी वेल्थ कहाँ पे, शेयर मार्केट में है। आपको क्या लगता है वो मार्केट खत्म होने देंगे? ठीक है, तो चिंता मत कीजिए इन चीज़ों का, ये वॉलेटिलिटी रहेगी ही, याद रखो हमेशा बाजार को। एंड ये भी पॉइंट मैंने आपको ऑलरेडी मेंशन करके रखा हुआ है, कौन सा, कि इंडियन मार्केट में बड़े-बड़े इन्वेस्टर निवेश करना चाहते हैं, और निवेश कर, करने के लिए सबसे बढ़िया चीज़ क्या होती है दोस्तों, यस, बाजार को नीचे तोड़ना। तो इसके लिए भी कोई ना कोई बहाना ढूंढा जाता है, ठीक है। जैसे बीच में कोविड का सॉलिड बहाना मिला, मार्केट को तोड़ दिया गया, ठीक है, गिरना चाहिए था बट कुछ हद से ही ज़्यादा तोड़ दिया, राइट। एंड उसके बाद देख सकते हो कि कैसे लोगों ने पैसे छापे। तो इस प्रकार की चीज़ें दोस्तों भविष्य में भी हो सकती है, तो उसके लिए पहले से ही मेंटली प्रिपेयर रहो। इसका सोल्यूशन बहुत सिंपल है, अच्छे कंपनी में निवेश करो, फिर उसके बाद बाजार टूटे ना टूटे आपका पैसा बनेगा ही बनेगा। दस साल के बाद मार्केट किधर, अग, कि अगर मैं बात करूँ दस साल के बाद, ये कोई अठारह हज़ार, उन्नीस हज़ार, बीस हज़ार नहीं रहने वाला है, ये बहुत आगे रहने वाला है। तो ये कल क्या होगा, परसों क्या होगा, पोर्टफोलियो चेक चेक कर करके कुछ भी हासिल नहीं होने वाला है। बहुत लंबी अवधि का विचार कीजिए तभी जाके बड़ा पैसा बनेगा, राइट। वरना छोटा पैसा कैसा बनता है, कल दस परसेंट बन सकता है, बट क्या कल के कल हज़ार परसेंट बन सकता है? नहीं। हज़ार परसेंट बनता है कि नहीं? बनता है, बट उसके लिए हाँ लंबी पारी खेलनी पड़ेगी। ये, ये जो फॉर्मूला, बेसिक फॉर्मूला जिसको समझाना, वो टिक गया बाजार में। वरना कल जाके क्या होगा, परसों जाके क्या होगा, एक हफ्ता बाजार भागा ही नहीं, उससे कुछ नहीं होता है दोस्तों। जिस दिन भागेगा ना आपको पता भी नहीं चलेगा, इतना फास्ट, मतलब मान लीजिए बाईस हज़ार चला गया, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, इतना फास्ट जाएगा ना कि टाइम ही नहीं मिलता है फिर कि क्या करे करके। तो इसीलिए यहाँ पे मतलब बोलते हैं ना, प्लांटेशन करके रखो, जब बारिश आ जाएगी ऑटोमेटिकली आपके जो पेड़ है वो रॉकेट की तरह ग्रो होना स्टार्ट यहाँ पे हो जाएंगे। सिर्फ एक ही कंडीशन है कि बॉस अच्छे कंपनीज में निवेश करो, प्लीज़ मेहरबानी करके वो PENNY STOCKS का पीछा छोड़ दो, कुछ नहीं है वहाँ पे रखा हुआ, वहाँ पे तुक्के के साथ थोड़ा बहुत पैसा बन जाता है। फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर्स में रहो, मैं बहुत सारे शेयर्स आपको स्टडी करने के लिए देता हूँ, that's it, more than enough है, आपका पैसा ईजिली ग्रो हो जाएगा, सिर्फ पेशेंस चाहिए। सो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट भी आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।